या देवी सर्वभूतेश शक्ति रूपेड संस्थिता नमस्तसे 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 नमो नमहा नौरात्र में देवी महात्म का विशेश महात्यो हैं देवियों में तृदेवी, नवदुरगा, दर्ष महाविद्या और चोशत्य योगनियों का समू हैं अधिकतर देवियों को भगवान शंकर की पत्नी पार्वती से जोड़ कर देखा जाता है नौरात्र में नो दिन तक देवी के अलग-अलग स्वरुपों की पूजा होती है उपासना होती है शिव पुराण दुर्गा शब्सदी आदी जगों पर माता अंबिका को तुर्देव जन्नी कहा गया है तुर्देव अर्थात, ब्रव्वा, बेशनु और महेश की जन्नी माता को ही अंबे, सर्वेश्वरी, जगदंबे आदी इन नामों से पुकारा जाता है नौरात्र में नवदुर्गा की पूजा होती है अंबिका ने ही दुर्गमा सुर का वद किया था इसलिए उनका नाम दुर्गा पड़ा मद्व और कैटव का वद करने के कारण उन्हें कैटवा भी कहा गया चंड और मुंड नामक असुरों का वद करने के कारण उन्हें चामुंडा कहा गया शास्त्रों के अनुसार सदाशिव द्वरा प्रगट की गई अंभिका शक्त की आठ भुजाएं हैं शक्ति जगत जननी देवी नाना प्रकार की गतियों से संपन है और अन्यक प्रकार के अस्त्र शक्ति धारण करती हैं भगवाण शंकर को महेश और महादेव भी कहा जाता है भगवाण शंकर ने सरोप्रिठम दक्ष राजा की पुत्री दक्षाइनी से विवाह किया था दक्षाइनी को ही सती कहा जाता है माता पार्वती शंकर की दूसरी पत्नी थी जो पूरुजन में सती थी देवी पार्वती के पिता का नाम हिमवान और माता का नाम रानी मैनावती था सती और पार्वती की कई बहने थी जिनकी भिन्द भिन्द नाम से पूजा की जाती है माता पार्वती को ही पहाड़ा वाली और शेरा वाली भी कहा जाता है ये भी कहा जाता है कि भूमी के देवी उमा भी शंकर की पत्नी थी रक्त बीच का वद करने वाली माता काली भी उनकी पत्नी थी शैल पुत्री, ब्रहमचारणी, चंद्रघंटा, कूशमांडा, स्कंदमाता, कात्याईनी, कालरात्री, महागौरी और सिध्धिदात्री ये माताओं के वो स्वरूप हैं जिनकी पूजा आर्चना नौरात्र में सभी भक्त जन करते हैं कुछ इन्हें माता अंबिका का ही आध्यात्मिक रूप मानते हैं, तो कुछ माता पार्वती का रूप मानते हैं पर्वत राज हिमाले की पुत्री होने के कारण उन्हें शैल पुत्री कहा जाता है ब्रहमचारणी अर्थात जब उन्होंने तपश्चर्या द्वारा शिव को पाया तब उनका नाम पड़ा ब्रहमचारणी चंद्रगंटा अर्थात जिनके मस्दक पर चंद्र के आकार का तिलक है उधर से अंड तक वे अपने भीतर ब्रहमभांड को समेटे हुए हैं इसलिए कूश्मांडा कहलाती हैं उनके पुत्र कार्थिके का नाम इसकंद भी है इसलिए वे इसकंद की माता इसकंद माता कहलाती हैं यग्य की अगनी में भस्म होने के बाद महार्श कात्याईन की तपस्या से प्रसंद होकर उन्होंने उनके यहां पुत्री रूप में जन्म लिया था। प्रतेक देवी का वाहन अलग-अलग है। अगली कड़ी में हम बात करेंगे दस महाविद्याएं कौन सी है। इन दस महाविद्याओं के बारे में विस्तार से जानने के लिए हमारा अगला एपिसोड अवश्य देखें। और अब हम बात करेंगे देवी मा के छटमे सुरू मा कात्याइनी की। देवी मा के नो रूपों में छटमा रूप है मा कात्याइनी का। कात्याइनी पार्वती का ही दूसरा नाम है। संस्कित शब्द कोश में उमा, कात्याइनी, गौरी, काली, हेमावती और ईश्वरी जैसे नामों का उल्लेक मिलता है। शक्तिवाद में उन्हें शक्ति या दुर्गा जिसमें भाद्रकाली और चंडिका भी शामिल है। इसके अलावा यजुर्वेद के तैतिरिय अरहनक में भी उल्लेक मिलता है। इसकंद पुराण में भी उल्लेक है कि वो परमेश्वर के नैसर्गी क्रोध से उत्पन हुई थी। और देवी पार्वती द्वारा दिये गए सिंग पर आरूढ होकर उन्होंने मैशा सुर्का वद किया था। वेख्षक्त की आदि रूबा है। इसका उल्लेक पाडिनी पर पतंजली के महाभाष्ट में किया गया है। जो दूसरी शताबदी इसापूर में रचित ग्रंथ है। मा कात्याइनी का वड़न देवी भागवत पुराण और मारकंडिय रिशी द्वारा रचित मारकंडिय पुराण के देवी महात्य में भी किया गया है। जिसे 400 से 500 इसापूर में लिपिबध किया गया था। बौध और जैन ग्रंथों और कई तांत्रिक ग्रंथों विशेश रूप से कालिका पुराण जो की दस्वी शताबदी में लिखा गया। उसमें भी उलेक मिलता है। जिसमें उद्यान या उडीसा में देवी कात्याईनी और भगवान जगनात का इस्थान बताया गया। परंपरागत रूप से देवी दुर्गा की तरह वे लाल रंग से जुड़ी हुई है। नौरात्रे उत्सों में शष्टी को मा कात्याईनी की पूजा की जाती है। इस दिन साधक का मन आग्या चक्र में स्थित होता है। मा का नाम का त्याईनी कैसे पड़ा इसकी एक कथा प्रचलित है। कत नामक एक प्रिसिद्ध महरिशी थे। उनके पुत्र रिशी कात्य हुए। इनी कात्य के गोत्र में विश्व प्रिसिद्ध महरिश का त्याईन उत्पन हुए। इन्होंने भगवती पारांबा की उपासना करते हुए अनीक वर्षों तक बड़ी कठिन तपस्या की थी। उनकी च्छा थी कि मा भगवती उनके घर पुत्री के रूप में जन्म ले। माग भगवती ने उनकी ये प्रार्थना स्विकार कर ली। कुछ समय पश्चात जब दानो महिशासुर का अत्याचार प्रतिवी पर बढ़ गया तब भगवान, ब्रह्मा, विश्नु, महेश इन तीनों ने अपने अपने तेज का अंश देकर महिशासुर के विनाश के लिए एक देवी को उत्पन किया। महार्ष कात्याईन ने सर उप्रतम इनकी पूझा की, इसी कारण से वो कात्याईनी कहलाई। ऐसी भी कथा मिलती है कि ये महार्ष कात्याईन के यहां पुत्री के रूप में उत्पन हुई थी। आश्वनी कृष्ण चतुरदर्शी को जर्म लेकर शुक्ल सत्मी, अश्टमी और नौवी तक तीन दिन तक इन्होंने कात्याईन रिशी की पूझा ग्रहन कर दश्मी को महिशासुर का वद किया था। मा कात्याईनी आमूख भलधाईनी है। भगवान कृष्ण को पति रूप में पाने के लिए ब्रिच की गोपियों ने इन्हीं की पूझा कालिंदी यमुना के तटपर की थी। ये ब्रिच मंडल की अधिश्ठात्री देवी के रूप में भी प्रतिष्ठत है। मा कात्याईनी का स्वरूप अतिंत चमकीला और भास्वर है। इनकी चार भुझाई है। माता की दाहिनी तरफ का उपर वाला हाथ अभे मुद्रा में और नीचे वाला वर मुद्रा में है। बाई तरफ के ऊपर वाले हाथ में तलवार और नीचे वाले हाथ में कमल पुश्प सुशोबित है मा कात्याइनी का वाहन सिंह है मा कात्याइनी की भक्ति और उपासना द्वारा मन्श को बड़ी सरल्था से अर्थ, धर्म, काम, मूठ यतशearों फल प्राप्थ होते हैं मा कात्याईनी की उपासना का दिन होता है इनके पूजन से अद्भुत शक्ति का संचार होता है और दुश्मनों का बुरी प्रवत्यों का संहार करने में ये विक्ति को सक्षम बनाती है इनका ध्यान गोधूली बेला में करना होता है सूश्म जगत जो अद्रश्व अव्यक्ट है जिसकी सत्ता मा का त्याइनी चलाती हैं वो अपने इस रूप में उन सब की सूचक है जो अद्रश्व या समझ के परे हैं वास्तों में मा का त्याइनी दिविता के अति गुप्त रहस्यू के प्रतीक हैं सभी प्राकरतिक विपदाओं का संबंद मा के दिवय का तैनी रूप से है वो कुरोद के उस रूप का प्रतीख है जो स्रिष्ट में स्तरजनता, सत्य और धर्म के स्थापना करती है मा का दिवय का त्याइनी रूप अव्यक्त के सूश्म जगत में नकारात्मक्ता का विनाश कर धर्म की स्थापना करता है ऐसा कहा जाता है कि ज्यानी का क्रोध भी हितकर और उप्योगी होता है जबकि अग्यानी का प्रेम भी हानिप्रद हो सकता है इस प्रकार माकात्याईनी का क्रोध वो रूप है जो सब प्रकार की नकारात्मक्ता को समाप्त कर सकारात्मक उर्जा का संचार करता है या देवी सर्वभूतेश शक्ति रूपीन संस्थिता नमस्तस्यी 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 नमो नमहा हे मा सर्वत्र विराजमान और शक्ति रूपनी प्रसिद्ध अंबे आपको मेरा बार बार प्रणाम है मैं आपको बारं बार नमन करता हूँ अगली कड़ी में हम बात करेंगे देवी मा के सात्मे स्वरूप मा काल रात्र की यदि आपने अभी तक हमारे यूटूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आपसे अनुरूद है कि अभी सब्सक्राइब करें लाइक करें और अपने कमेंट्स भी दें धन्यवाद देवी मा की किरपा आप पर सदयों बनी रहे जै मादूर के